हेलो गाइज मैंग देव और आपका स्वागत है हमारे चनल फोर अन्लिंटर ट्रिक्स में दोस्तों अगर आप वेब डियुक्त सीखना चाहते हैं तो आप बिल्कुर सभी वीडियो पर आया हैं जहां पर हम आपको six language के बारें बता रहे हैं जहां पर हम यहां पर आपको सिखा रहे हैं तो अब तक हमारे चनल पे कम से कम से 24 लेसन आ चुके हैं से रिलेटेड जहां पर हम एक-एक elements को एक-टैक्स को बड़े अच्छे से ध्यान से कर रहे हैं ओके और यहां पर हम first of all theory करते हैं थारी के बाद हम प्रेक्टियर करते हैं ताकि हमें समझने में आइसानी हो ओके तो आप ज़दी से वीडियो को लाइक कर दीजे और ज़दी की आज की वीडियो में क्या हने वाला व। हम थु्छा सकता तैंग करने वाले हैं तो हमने लग ओके थे और किति और को हम अच्चे दवारा or वीडियो को साथ चाहिक को लाइक कीजिए दोस्तों ओके तो फर्स्ट वॉल हम यहां पर तू अठीटर का दूज करने वाले हैं वह हमारा हो फ्रस्ट आफॉल हमारा दिटर होकी नौटपैड और 2nd होगा रहा नौटपैड प्लस प्लस दोंप में हम आपको 30 क्लासिस देंगे और जो मारे नौटपैड प्लस-प्लस होगा उसमें आपको प्रैक्टिकल करवाएंगे करें तो जब दीसे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चाहिआ को सब्सक्राइब कीजिए साथ में इस बैल के एकन पर क्लिक कीजिए और यहां पे all notification प्यों कीजिए ताकि आपको मेरा आने वाले हर वीडियो के अब हम इसमें क्या करने वाले हैं यहां पर बात करते हैं तो हम इसमें बात करने वाले हैं html if for from s okay हम इसके बारे में बात करने वाले कि यह क्या होता है और इसमें हम क्या कुछ add कर सकते हैं क्या कुछ हम इसमें करने वाले हैं और इसके टैक्स गहरा क्या होते हैं okay तो हम इसके संटैक्स को देखते हैं if for me means syntax okay तो इसके जो syntax होते हैं and html if for me is defined with okay हम इसको चुदे में करते हैं html if for me if for me is defined defined with the if for me यह हम इसको इस तरह टैक को use करेंगे okay यहां पर हम क्या कुछ कर सकते हैं और the src यानि कि हम यहां पर links को भी add कर सकते हैं url को यह हमार अट्रिब्यूट है attribute specified specifies the url url and then यहां पर web address okay तो हम यहां पर url में web address दे सकते हैं of the inline from page okay तो हम इसमें यह कर सकते हैं and next हम इसमें क्या करने वाले हैं for me set height and width तो हम इसकी height and width को add करने बाले हैं use the height and width attribute attribute to specified to specified specify the size of the for me okay and इसके बाद हम इसमें क्या होने माला है the the height and width the height and are specifies in pixel pixels default okay and इसमें और क्या होने वाला है इसमें हम remove to the water को करने वाले हैं हम इसका बादर आप for me remove water remove the water हम इसमें बादर को add करने वाले हैं by default and if for me has a border around it okay and next हमार होगत to remove the border add the style style attribute and use the css border property property okay इसमें हम css इसमें हम css की border property को यूज करने वाले हैं अब इसके बाद हम इसमें use करने वाले हैं if for me target link target for a link okay और इसमें हमारा क्या आने वाला है can inform me can be used used as the target frame for a link okay and next इसमें हम करने आरे हैं the target attribute यह हमारा एक attribute है of the link must must refer refer to the name attribute of the name for me okay okay तो आज की वीडियों हम यह सब जानने वाले हैं हमारे पास 3 से 4 examples और जो हमारे files होंगी उनको हम create करने वाले हैं यहां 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 वेब साइट के एड्रेस को URL को यहां पे page के लिए दे सकते हैं ताकि यहां पे कोई क्लिक करें और हमारी website यह थिसी भी लिंक पहुंच जाए और उसके बाद हम यह करने वाले information height & width information height & width we change और उसके बाद हम जित का border होगा इसको हम remove करके देखेंगे और इसमें हम colors वगारा भी करेंगे को इंदन नेक्स तर्गेट फोरे लिंक हम लिंक को एक टार्गेट करेंगे ओके दोस्तों तो आज की वीडियों में यह सब होने वाला है तो इससे आपको जाने की थोड़ी सी जानकारी पहले से हो जाती है कि हम इसमें क्या कुछ करने वाले हैं तो चलिए अब हम notepad++ को open करते हैं और notepad++ में देखते हैं कि हम यह सब कैसे करने बाले हैं ओके दोश्तो तो चलिए हम यहां पे notepad++ को open कर लेते हैं यह हमारा notepad++ open हो गया ये हमारा लास्ट वीडियो में जो हमने आईडि की वीडियो की थी उसकी ये लिंक है तो यहांपर हमारी कोडिंग की फाईल है ओके तो यहां पे हम एक आईडि की सेट करते है BROWN और यहां पे किसी भी एडिग यर बायङ्राफ में एडर करते हैं तो वो हम id को यूज करके इस तरह लग लग पेज पे विजिट कर सकते हैं और दस्तों तो चलिए अब हम यहां पर Ctrl N करके एक new page सेट कर लेते हैं Ctrl N कि यहां पर हमारा new page है हम इसे first page पर add कर देते हैं कि ओके यह रहा हमारा चलिए हम यहां पर अपनी coding शुरू करते हैं और देखते हैं एक simple paragraph को यहां पर add करके देखते हैं तो हम एक simple file को run करते हैं do step do step okay यहां पर html, close, enter, यहां पर हमारा html, html, close यहां पर हमारा header, header, close, enter, and then यहां पर हम title को add करेंगे title, close, okay, close, and यहां पर हम page, title, and then हमारा title, close, title, close, okay, and then हम यहां पर adding को करते हैं close, slash, header, close, and then हम यहां पर एक body को create कर लेते हैं body, enter, enter, and हम यहां पर एक header को add कर लेते हैं okay, heading 1, and then close, यहां पर हम कर देते हैं, this is a heading, okay, and close heading 1, okay, and then हम यहां पर कर देते हैं, heading 2, sorry, हम यहां पर paragraph को add कर देते हैं, paragraph, this is a, this is a paragraph, paragraph, and then हम यहां पर हम पर कर देते हैं, close, close, enter, and then हम यहां पर देते हैं, body को, close, slash, body, close, enter, and then हम यहां पर हमारा html, html, close, enter, okay, तो हम इस file को run करके देखते हैं, कि इसमें हमारी file कैसे show करती है, ctrl s करते हैं, okay, and then हम यहां पर 20, six, file number add कर देते हैं, file, okay, यहां पर हम dot html, थाकि हमारी यहां फाइल रन कर सके, अगर हम dot html में save नहीं करते हैं, तो हमारी file फाइल रन नहीं करती, okay, तो यहां पर हमें save as type में, हमें all select करना है, all type, यहां पर मैं a press करता हूँ, okay, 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 and यह हमारा all types आ गया, यहां पर हम करते हैं, save, okay, तो यह देखिए हमारा जो paragraph है, जो हमारा, एक simple document है, वो हमारा ready है, हम इसे run करके देखते हैं, चलिए हम इसे minimize कर देते हैं, okay, and then, यह रही हमारी 26 file number, हम इसे करते हैं, okay, यह हमारी file open हो रही है, तो यहां पर हमारी file open हो चुकी है, अब हम यहां पर क्या कुछ और add करने वाले वह हम देखेंगे, okay, तो यह हमने एक simple document को यहां पर ready कर लिया है, okay, तो हम आगे इसमें और क्या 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 add करने वाले, क्या क्या इसमें देखने वाले हैं, वो हम चले इसमें देखते हैं, चलिए हम इसको, यहां पर editing करना शुरूर करते हैं, ताकि हम यहां पर अपनी editing करें, और यहां पे हमारा जो जो भी है हमारा page set हो जाए अब हम यहां पे editing करते हैं यहां पे हम मारा header को हम कर देते हैं close okay यहां पे हम करते हैं से select header and then close body okay हमारी body में heading हम इसको change कर देते हैं हम इसको यहां से यहां तक change कर देते हैं html look for mesh okay and यहां पे हम paragraph में add कर देते हैं you can can use the height and width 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 and attribute attributes to specify the size of the of the me if हमें इसकर देते हैं close हमारी यह close है okay यहां पर हमें इंटर प्रिस करते हैं नब हम इंटर पर से बात करते हैं कि फर ने हम यहां पे आड करते हैं इफ़ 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 मी okay and src okay then equal double comma demo okay and यहां पे इफ़ मी dot html html okay html double comma यहां पे हमारी होगी height height equal double comma 200 and यहां पे close enter यहां पे हमारी होगी width equal double comma 300 300 okay and then हमें से कर देते हैं close and हमें से कर देते हैं इफ़ को भी close slash if for me and यहां पे close okay तो यह हमारी इफ़ का जो extension है यह हमारी यहां पे set हो चुकी है अब हमें करते हैं से control as और बेखते हैं हमें से check करके okay यह हमारा save होगा हम यहां करते ही फ्रेश और यह देखिए हमारी जो heading है वो यहां पे add हो चुकी है यह देखिए इसमें हमने जो file एक में तो यह देखिए इसमें हमारी जो file है वो यहां पे इसने नहीं उठाई क्यों नहीं उठाई क्योंकि हमने यहां पे जो editing में file add किया है यह हमारी फाइल यहां पे नहीं है हमारे PC में, इसलिए यहां पे इसने नहीं उड़ाई, तो चलिए हम यहां पे एक फाइल का लिंक उठा लेते हैं, हम इस फाइल का लिंक उठा लेते हैं, CTRL C, OK, and then हम यहां पे कर देते हैं इसकी, जो हमारा फाइल है, हम इसमें हमारे लिं क्यों एड़ कर देते हैं हम यहां से यहां तक ctrl v okay एंड हम इसे करते है ctrl s और अब हम चेक करते हैं यहां पर हमारी जो फाइल है हम इसे कर देते हैं फुल सेट कर देते हैं ताकि हम यहां पर ctrl s एंड यहां पर हम कर देते हैं से refresh sit earn press okay दो छो यह दिखिए अब जिर जो भी फाइल बाई हम भी फाइल जो कर्वा नाँ चाहते हो यह कोई पर ऐंब कर सकते हो यहान को कोई भी हो यहां पर चैक कर सके तो आप इस तरह यहां पर आप फाइल को add कर सकते हो with information तो चलिए अब हम इसमें next देखने वाले और क्या क्या होने वाला है तो ये बहुत interesting सा topic है क्योंकि यहाँ पे हम किसी भी website के page में अगर ये फिर लगाना चाहते हैं यानि कि एक और यहाँ पे page के अंदर एक और box जिसमें हम एक और page आइड कर सकते हैं तो ये यानि कि हम यहाँ पर पूरी पूरी website को ही यहाँ पर set कर सकते हैं यहाँ पर हम click जैसे करेंगे हम वाई पर पहुँच जाएंगे तो यानि कि website के अंदर एक website को add कर सकते हैं तो अब हम चलिए next करके देखते हैं जिसमें हम और भी बहुत अच्छी सी जानकरी है इसमें वो भी हम इसमें सीखेंगे क्या क्या कुछ होने वाला इसमें ऑके दोस्तों तो next इसमें और काफी कुछ हो सकता है अगर हम सीखें और भी चलिए अब हम यहां पे इसे कर देते हैं full page ok यहां पर हम इसे करते हैं full screen ताकि हम यहां पर और changes जो करना चाहें वो कर सकते हैं ok तो हमारी जो paragraph रहेगा HD सेम रहेगा यह भी हमारा सेम रहेगा अब हमें इसमें क्या change करने बारे हैं कि हमने इसमें जो border کی height और width को लगाया था set किया था अब हम इसको पिक्सल में आड़ करने वाले हैं और यह हम पूरी style में आड़ करेंगे अब हमने क्या किया था इसमें किया था हमने src में link हमने आड़ कर दिया था यहां पर जहां तक और इसके बाद हमने इसीदा height और width को आड़ कर दिया था लेकिन अब हम यहां पर style के साथ इसको आड़ करने वाले हैं यानि कि इसमें जो changes होना वाल है सिर्फ style change होने वाला है हम इसमें style आड़ करने वाले है style equal okay and then double comma and then यहां पर हमारा double comma यह रहा है ओके जहां पर हम यह double comma यूज कर रहे है हम इसको कर देते है close और यहां पर हम pixel में add कर लेते है यहां पर हम set कर देते है इसकी height को 200 pixel 200 pixel okay and then space अगर आप space देना चाहे तो space दे सकते है और यहां पर हमारी mistake एक हो रहा है हम यहां पर equal को use नहीं करेंगे हम यहां पर करेंगे semicolon को use okay and then इसके बाद हम यहां पर करेंगे colon को use okay इसके बाद हम यहां पर जो हमारा 300 है हम इसको sidebar को cut और यहां पर हम width को यहां पर semicolon और यहां पर हम करने वाले है 300 pixel को use 300 pixel and then colon use colon okay and then हम यहां पर करते हैं डबल गॉमा तो इस तरह हम यहां पर थोड़ा सा और changes कर दी है अगर हम पहले बारा भी रखना चाहें तो वह भी रख सकते थे okay तो चड़िए अब हम यहां पर इसे कर रहते हैं copy और हम देखते हैं उसी को भी रखके और यह new को भी create करके ctrl c and then हम कर देते ctrl z okay यह हमारा hd रह गया okay अब हम यहां पर एक और entry create कर देते हैं और हम यहां पर देखते हैं ctrl v करके okay and then यहां पर हमारा enter अब हम इन दोनों को देखते हैं इन दोनों में क्या difference होने वाला है हम इसे तो पर ctrl s okay हम इसको करते हैं यहां पर full size यानि की locked ताकि हमारी file यहां से कहीं जाए न हम किसी और browser क्लिक करें तो हम इसे कर देते हैं refresh okay तो यह देखिए यह हमारा first और यह हमारा second page okay तो हम इस तरह है अपनी कहीं भी भी add कर सकते हैं कितने भी pages को add करना चाहें तो यह हमारा है यह हमने first of all यहां पर as it is किया था कि हमने 200 वगारा में simple और यह हमारा हमने किया style pixel में लग भी कोई फर्क नहीं होता लेकिन यहां पर जो हमारी editing है उसमें फर्क है यहां पर हमने style में यह हमारा जो है यह हमने html किया और यह हमारा css के style में इस भी आ जाता है और यह html के दोनों में लग बग तो चलिए अब हम इसमें और क्या कुछ कर सकते हैं हम वो देखते हैं तो हमने यहां पर अब तक two pages को इस website में add कर दिया अगर हम इस तरह किसी भी तरह कितनी भी website को add करना चाहें तो हम कितनी भी website को यहां पर add कर सकते हैं और यहां पर उनके pages को show करवा सकते हैं तो यह हमें एक new बात पर चली है है ना ओके तो इस तरह हम यहां पर कितने भी कुछ भी add कर सकते हैं तो छलिए डिए अब हम यहां पे और क्या इड़ करने माले हैं। चलिए बार्टर को नलिक्षा ब्रण करने माले हैं। चलिए बार्टर क्ह हमारी फाइल का लिंक एड़ कर देते हैं हम यहां से इसको करते हैं copy and then हम यहां इसे करते हैं control v और यहां पर हम इसे कर देते हैं double comma start close और उसके बाद हम यहां पर दे देते हैं style style equal double comma border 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 मारा होगा none none में हम कुछ भी इसका border नहीं होने बाला okay यहां पर हम colon को use करेंगे and then हम नवारे double commas और यहां पर हम इसे कर देते close okay और यहां पर हम कर देते है इस फरको भी close और अब हमें से करते है control s और देखते हैं हमारी जो file है वो कैसे run करने वाली है okay तो चलिए अब हम यहां पर save mode set आ देते हैं okay तो यह जो हमारी file है यह run हो चुकि हम इसे कर देते हैं okay okay तो हम इसे refresh करते हैं okay यहां पर हमारी file number 25 26 okay यह हमारी file number यहां पर आएगी हम इसे एक को कट कर देते हैं हम यह यह वाली ओके तो चलिए अब हमारी जो file हम इसे run करते हैं हम इसे locked करते हैं यहां पर control s and then refresh यहां पर हमने refresh किया तो यह दिखी अब हमारे यहां पर three page एड़ हैं यहां के without border के हम यहां पर से unlocked करते हैं और यहां पर हम maximize यह दिखें यह जो हमारी तीनों paragraph हैं यह तीन हमारे pages हैं वह अलगड़ टाइप में शो करते हैं यहां पर without border हमने without border यह with border के साथ था ओके तो इस तरह हम यहां पर एक ही page में अलगड़ website की pages को add कर सकते हैं और उनको scroll करके देख सकते हैं ओके तो चलिए अब यहां पर और विजो जानकर यहां यहां चलिए तो अब हम यहां परầy मैं यहां पर एक और च्वार चीज़ और चीज हों है अमारी बटर को हमوسकी परे एड़ कियागा, ओके, तो चलिए अब हम यहां पर एक और यह उन्ट्री कराते हैं, हम इसको पिक्सल में और जितने मी जैसे भी देना चाहें, हम कर सकते हैं, हम यहां पर एक नूफर की सा फाइल मनाते हैं, इस फर्मी, ओके, एंड यहां पर हम src equal, एंड यहां पर हम यहां पर double comma, हम कर देते हैं, यहां पर ctrl v, while link को, एंड यहां पर हमारा double comma, एंड यहां पर हमारी entry एक, करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन हम चलिए कर देते हैं, यहां पर हम स्टाइल, equal, double comma, ओके, double comma, यहां पर हमारा border होगा, two pixel, border, semicolon, हमारा two pixel, okay, एंड इसके बाद हमारा होगा, जो solid color होगा, solid red, and then column, और उसके बाद हम double comma, को on कर देते हैं, यहां पर हमारा जो last name को हम यहां पर close, and then greater than, यहां पर slash के साथ हम, इफर मी को भी कर देते हैं, close, okay, तो यह हमारा fourth paragraph, जो हम add करने वाज़ थे, हम इसको कर देते हैं, control S, और यहां पर check करते हैं, okay, यहां पर हम कर देते से refresh, और यह देखिए, यह हमारा app page with border के साथ हमारा शो कर रखा है, इसलिए हम यहां पर और भी editing कर सकते हैं, और editing हम क्या करने वाले हैं, तो चलिए हम यहां पर, जिस दिस के बारे में हम, वैसे वैसे हम add कर देते हैं, यहां पर हम एक BR को add कर देते हैं, ताकि जो हमारा paragraph है, वो अलग शो करें, यहां पर BR, एक, ओके, बी आर, एंड एंड एंटर, एक BR हम यहां पर add कर देते हैं, BR, close, एंटर, एंड यह हमारा लग रहेगा, तो चलिए अब हम यहां पर एक और control एस करके देखते हैं, यहां पर क्या changes होंगे हैं, ओके, तो यह देखिए, अब जो हमारे borders हैं, वो लग लग शो कर रहे हैं, लाइन वाइस, ओके, तो अब हम यहां पर और जो, यहां पर डिटिंग कर सकते हैं, वो है, हम इन borders के बारे में लग लग custom कर सकते हैं, ओके, तो यहां पर हम heading to, add कर देते हैं, इसकी, heading to, यहां पर हम करने वाले custom, custom, before me, border, border, हम यहां पर heading to को परते हैंगी, close, enter, and then यहां पर हम एक paragraph एड कर देते हैं, paragraph, and यहां पर हम कर देते हैं, with, CSS, you can, also, change, the size, style, change style, and, color, of the, for me, okay, and border, हम यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देते हैं, यहां पर close, okay, हम यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसे कर देते हैं, close, slash, paragraph, close, okay, तो हमने यहां पर यहां पर इसको, ctrl s किये, enter, ctrl s, and then हम इसे कर देते है, refresh, तो इस तरह हम काफी कुछ इसमें आड कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो और भी तो चलिए अब हम टार्गेट लिंक्स को एड कर लेते हैं इसमें हमारे टार्गेट लिंक्स कौन से होंगे वह हम इसमें बताने वाले हैं तो हमने जो अब तक बॉर्डर का लो को एड किया था अब हम इसमें जो हम बॉर्डर को जो हमारा टार्गेट लिंक है ओके इफिर में टार्गेट लिंक हम उसको एड करने वाले हैं ओके तो चल कि यहां पर मारा क्या कुछ होने बार हम यहां पर एक हैड्र को आड़ कर लेते हैं कि हमारा हैड्र होने वाला है एडिंग टू है एडिंग टू क्लोज है ओके एंड यहां पर हमारा होगा इस फर्मी है ओके यहां पर हमारा होगा टार्गेट target4a link and then हमारा heading to को करते हैं के close slash के साथ slash heading to close enter press and then हम यहाँ पर फ़र बाला एक और यहाँ पर हम br add कर देते हैं तक कि हमारा जो paragraph लग show enter and then हम यहाँ पर फ़र को add करते हैं if for me okay and यहाँ पर हमारी height equal 300 pixel 300 pixel यहाँ पर हमारा जो यहाँ पर यहाँ पर add करते हैं यहाँ पर हमें 300 pixel add करना 300 pixel and then उपर की साइड डाब को मा okay अब हम यहाँ पर width को add करते हैं width को add width equal double को मा यहाँ पर हम कर देते हैं 100% okay 100% and then हम यहाँ पर इंटर परस करते हैं यहाँ पर हम src okay equal double को मा and यहाँ पर हम अपनी इसी फाइल को paste कर देते हैं okay and then double को मा और उसके बाद हम कर देते हैं यहाँ पर okay double को मा and then और उसके बाद हम यहाँ पर add करने वाले name को name equal if for me if for me okay and यहाँ पर हम over add करने वाले हैं okay यहाँ पर हम if for me को add कर चुके हैं if for me यहाँ पर हम कर देते हैं A and then double को मा यहाँ पर हम पर हम आपका देते हैं and then हम यहाँ पर कर देते हैं say close and then यहाँ पर यहाँ पर कर देते हैं slash if for me okay close okay तो हम यहाँ पर गोर इंटर्पैस करते हैं, यहां पे हम एक पैरग्राफ का एड़ कर लेते हैं, यहां पे हम अपना एक लिंक अड़ करेंगे, यहां पे हम A अरफ लिंक अरफ अरफ एक्वल डबल कोमा यहां पे हम किसी भी वेबसाइट का लिंक दे सकते हैं लाइक दे सम्ट हम एज टी प्यास यहां पे हम समी कोलन यूज करें हैं यहां पे हमारा slash slash and www.facebook एक एक एक्वल करें हम दे रहे हैं dot com ओके तो हम यहां पे डबल कोमा किसाथ जगर दें close हमारा target होगा target equal double कोमा if for me if for me यहां पे हमारा होगा a and यहां पे हम एजिए कर देते हैं close और यहां पे हम इसे यहां से close करके हमारा होगा facebook.com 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 अब हम यहां पे add कर देते हैं a को slash a close and then हमारा paragraph slash paragraph close ok तो चलिए अब हम यहां पे इसे save करके देखते हैं हमारा जो एक और paragraph होगा हम यहां पे add कर देते हैं ok यहां पे हम एक और paragraph को add करते हैं ok हमारा paragraph होगा e close and when when the target of a link matches the name of the if or me ok the link will open in the if or me dot हमारा जो paragraph होगा slash के साब हमें से कर देते हैं close enter ok तो अब हमें से कर देखते हैं control s और देखते हैं हमें से क्या changes होए है ok हम यहां पे कर देते हैं refresh ok refresh अब हमें यहां पे चेक करते हैं नीचे यह देखी यह जो हमारा इपर में टार्गेट अफ लिंक हो गया यह हमारा पेस्बूक हो गया जैसे हम यहां यहां पे क्लिक करते हैं तो यह देखी है हमारा जो टार्गेट लिंक फेस्बूक यहां पे ओपन हो जाएगी तो इसे पर हम यहां पे कुछ भी आड़ कर सकते हैं तो यहां पे हमारा जो टार्गेट पेज होगा वह फिरमी होगा हम देखते हैं कि क्यूंग यहां पे रण होग डूने होना चाहिए हमारा इक फर्मी पेज यहां पे फाइल हमारी में भी रोंग है हमें से करते हैं Ctrl C and then हमें से करते हैं हमें से करते हैं Ctrl P ओके चलिए बन में से करते हैं यहां पे Ctrl S और यहां पे देखते हैं ऐसे Close करके 25, 26 यह हमारी फाइल बार बार रोकर जा रही है 25, 25 यह हमारी फाइल नंबर कुछ भी नहीं है ओके हमें से करते हैं यह हमें से करते हैं यह हमारी 25 नंबर 24, 25, 26 यह हमारी 25 को में तर्ट करते हैं तो अब हम यहां पर रिफ्रेश करके देखते हैं तो यह हमारा इसमें टार्गेट जो है वो हमारा इफरमी यहां पे डिस्प्ले नहीं हो रहा यान कि जो हमारा लिंक यहां पे लगा हुआ है वो हमारा यहां पे बरक कर रहा है तो यहां पे हमारा जो नहीं यूज नहीं किया ही है हमारा क्यों नहीं चला हम देखते हैं इसमें क्या प्रोब्लम थी और क्या प्रोब्लम है ओके हम यहां पर if for me height if for me height equal 300 pixel width ओके यहां पर हमारी src demo कुछ भी हम add का सकते थे और next हमने की name name को add किया ओके चलिए हम यहां पर इसको ऐसे भी कर सकते थे यहां पर इसे कर देते है ctrl x एड यहां पर हम इसे कर के देते है ctrl ctrl v हम यहां पर कर देते हैं इसे enter और हम इसे यहां पर ओके तो अब में भी हमारा यह प्रोग्राम अच्छे से run करेगा हम करते हैं से ctrl s और यहां पर हम इसे size चोटा करते हैं यहां पर हमें से लॉक करते हैं और यहां पर हमें से रिफ्रेश कर देते हैं ओके तो यह दिखिए हमारी जो फाइल है इसमें भी रन कर रही है और जो हमारा बटन है जहां पर वह भी एड हुआ पड़ा है हमें से एक बार जो हमारी फाइल है हमें से कर देते हैं ctrl set हमें से एक बार minimize और यह देखिए हमारी जो फाइल है यहां पर अच्छे से रन कर रही है अच्छे से वर्क कर रही है आजा है हाटे कर देते हैं hmm तो यहां पर हमारे जो टैक्स टैक्स है घ 15 वह अम्हारा यहां पर एड होगा पड़ा है तो इस तरह हम इसमें काफी कुछ चेंज्ज Kr कर सकते हैं अगर हम करना चाहें और bottle अगरा जो कुछ और भी लगाना चाहें तो हम वो भी लगा सकते हैं तो यह हमारा हर्फ वाला link add हो चुका है तो इस तरह हम यहां पे और भी बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन आज की वीडियो में हम बस इतना ही करेंगे इसमें हमने आज की वीडियो में एफरमी, HTML की इफरमी को यूज किया और उसकी वीडियो को हमने create किया और उसके elements को, text को हमने use करके आज बहुत अच्छे से एक ही page में कई सारी website के link को pages को हमने add किया और उनको हमने run किया और नेक्स्ट पिछली वीडियो थी उसमें हमने किया था कि जो हमारे HTML की IDs हैं हम उसको कैसे करेंगे तो हमने यहां पर उसकी IDs को add किया था अब हमारी जो next वीडियो आने वाली है उसमें हम HTML जावा स्क्रिप्ट के बारें बताने वाले हैं ताकि आप नहीं नहीं वीडियो को देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए साथ में इस बैल का एक में क्लिक कर दिए जिससे कि आपको मेरे आने वाले हरो वीडियो को नोटिफकेशन मिलती रही है कि दोस्तो थैंक्यू धरने